राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, इस तरह की संस्थाओं के बारे में आप लोग एक सामान्य जानकारी जरूर रखा करिएगा। और खासकर अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो आपका सिविल सर्विस ias एग्जाम हो या फिर आप देखिए आपके स्टेट PCS के एग्जाम हो, या आप देखते हैं वनडे एग्जाम भी होते रहते हैं, और इनमें तो इस तरह की संस्थाओं से हमेशा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और मैं इसीलिए कहता हूं कि आप जिस भी एग्जाम की तैयारी करें उसके कम से कम 4 से 5 साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के जरूर देखा करिएगा। जब आप लोग क्वेश्चंस पेपर देखते हैं ना, तो आप लोगों को मालूम चलता है कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और कहाँ से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। और ये आप देखिए राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग देश में मानवाधिकारों का पहरी होता है। आपके जो अधिकार होते हैं ना, संविधान के भाग 3 में आप लोग पढ़ते भी हैं मौलिक अधिकारों के बारे में। और जब आप देखते हैं कि आपके मौलिक अधिकारों का हनन होता है, कोई उसमें हस्तक्षेप करता है, तो आर्टिकल 32 अनुच्छेद 32 के तहत आप लोग सुप्रीम कोर्ट जाते हैं और अनुच्छेद 226 के तहत आप लोग हाई कोर्ट जाते हैं। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट आपके अधिकारों की रक्षा भी करता है। और आप देखिए लोकतंत्र या मानवों की गरिमा को बनाए रखने के लिए उसके अधिकार जरूरी है। उसे कहाँ जाना है, क्या खाना है, कैसे क्या करना है, उसकी मर्जी होनी चाहिए। तो देश के में मानव अधिकारों का पहरी कहा जाता है राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग को, यानी भारतीय संविधान द्वारा गारंटीकृत या अंतर्राष्ट्रीय अनुबंधों में शामिल और भारत में अदालत अदालतों द्वारा लागू कानून के तहत व्यक्ति के जीवन, स्वतंत्रता, समानता और गरिमा से संबंधित अधिकार शामिल हैं। अगर हम लोग इसकी स्थापना की बात करें तो मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के प्रावधानों के तहत 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना की गई थी और इसे मानवाधिकार संरक्षण संशोधन अधिनियम 2006 और मानव अधिकार संशोधन अधिनियम 2019 द्वारा संशोधित भी किया गया। इसमें दो बार संशोधन हुए, एक 2006 में, एक 2019 में। और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के पहले अध्यक्ष थे रंगनाथ मिश्रा। वर्तमान में कौन है आप लोग बताइए नीचे। यह पेरिस सिद्धांतों के अनुरूप स्थापित किया गया था और जिसे पेरिस अक्टूबर 1991 में मानवाधिकारों के प्रचार और संरक्षण के लिए अपनाया गया था और दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राष्ट्र की महासभा द्वारा अनुमोदित किया गया था। अगर हम लोग संयुक्त राष्ट्र की बात करें तो यूनाइटेड नेशंस की बात हो रही है। 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा संयुक्त राष्ट्र का।
अगर हम लोग मानवाधिकार आयोग की संरचना की बात करें तो इसमें प्रमुख सदस्य देखें, यह एक बहुसदस्यीय निकाय है जिसमें एक अध्यक्ष और चार सदस्य होते हैं। एक व्यक्ति जो भारत का मुख्य न्यायाधीश या सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश रहा हो वो इसका अध्यक्ष होता है। भारत का मुख्य न्यायाधीश हो या फिर सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश रहा हो। और सर्वोच्च न्यायालय की बात करें तो आप देखिए सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है और वो भी एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई है और आप देखेंगे 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी और इसमें जो न्यायाधीश रहते हैं उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ साल रखी गई है। संवैधानिक संस्था कहने का मतलब होता है कि संविधान के किसी अनुच्छेद में उसकी स्थापना की बात की गई हो तो उसे संवैधानिक संस्था कह देते हैं। इनकी अगर हम लोग नियुक्ति की बात करें तो इसके अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। और देखिए अगर एक लाइन में अगर आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, सुप्रीम कोर्ट या इनमें से कोई नहीं, तो आप लोग राष्ट्रपति लगा दीजिएगा। लेकिन राष्ट्रपति आप देखेंगे एक क्या होती है, समिति होती है, उस समिति की सिफारिश पर करता है। तो राष्ट्रपति द्वारा प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली छह सदस्यीय समिति जिसमें प्रधानमंत्री सहित लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा का उपसभापति, राज्यसभा का सभापति नहीं, राज्यसभा का उपसभापति, सदन के दोनों सदनों के मुख्य विपक्षी नेता और केंद्रीय गृह मंत्री शामिल होते हैं और इनकी सिफारिश के आधार पर की जाती है अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति। इस समिति में जो आप देखते हैं लोग शामिल है, इन्हें याद रखिएगा। लोकसभा का अध्यक्ष भी शामिल होता है, प्रधानमंत्री भी शामिल होता है, राज्यसभा का उपसभापति भी शामिल होता है, संसद के दोनों सदनों के मुख्य विपक्षी दल के नेता भी शामिल होते हैं और होम मिनिस्टर यानी कि केंद्रीय गृह मंत्री इसमें शामिल होते हैं। अब आप देखेंगे नियुक्ति की बात हो गई, इनके कार्यकाल की बात करें तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल तीन वर्ष या फिर सत्तर वर्ष की आयु, जो भी पहले हो तक पद धारण करते हैं। यहां कहने का सीधा सा मतलब है कि तीन साल या सत्तर वर्ष की आयु, यानी कि मान लीजिए आपकी आपकी नियुक्ति पैंसठ साल की उम्र में हो जाती है तो आप देखेंगे पैंसठ से तीन साल जैसे जुड़ेंगे अड़सठ साल, आप आराम से अपना कार्यकाल पूरा कर लेंगे। मान लीजिए किसी की नियुक्ति अड़सठ साल की उम्र में होती है तो आप देखते हैं कि दो साल बाद ही उसका सत्तर साल का हो जाएगा तो उसे पद छोड़ना होगा।
यानी कि चाहे तीन साल का कार्यकाल पूरा कर ले या सत्तर वर्ष की आयु, जो भी पहले इनमें से दोनों में से हो। और राष्ट्रपति कुछ परिस्थितियों में अध्यक्ष या किसी सदस्य को पद से हटा भी सकता है। एक किसके पास है शक्ति हटाने की? राष्ट्रपति के पास। अगर हम लोग इसकी भूमिका की बात करें, कार्यों की बात करें, क्योंकि आप देखें कि जब किसी संस्था की स्थापना की जाती है तो उसका कोई उद्देश्य रहता है ना, कोई उसका काम तो रहता है। तो आय, आयोग के पास दीवानी अदालत की सभी शक्तियां हैं इसमें, और इसकी कार्रवाई एक न्यायिक विशेषता है। यह मानव अधिकारों के उल्लंघन की सिफारिश की जांच के उद्देश्य से केंद्र सरकार या राज्य सरकार के किसी अधिकारी या जांच एजेंसी की सेवाओं का उपयोग करने के लिए अधिकृत है, या किसी मामले को उसके घटित होने के एक वर्ष के भीतर देख सकता है। अर्थात आयोग को मानवाधिकारों का उल्लंघन किए जाने की तारीख से एक वर्ष की समाप्ति के बाद किसी भी मामले की जांच करने का अधिकार नहीं होता है। एक साल के अंदर जो भी घटनाएं घटी उनकी देखरेख कर सकता है। आयोग के कार्यों की कार्य मुख्यतः सिफारशी प्रकृति के होते हैं। इसके पास मानवाधिकारों के उल्लंघन करने वालों को दंडित करने की शक्ति नहीं है और ना ही पीड़ित को आर्थिक सहायता सहित कोई राहत देने की शक्ति है इस आयोग के पास। और सशक्त बलों के सदस्यों द्वारा मानवाधिकारों के उल्लंघन के संबंध में इसकी भूमिका, शक्तियां और अधिकार क्षेत्र सीमित भी है। और जब निजी पार्टियों के माध्यम से मानवाधिकारों का उल्लंघन होता है तो उससे कार्रवाई करने का अधिकार नहीं है। तो आप देखते हैं एक तरह से सिफारिश कर सकता है, इसके पास ज़्यादा शक्तियां देखने को नहीं मिलती है। तो इस तरह की चाहे आपके राष्ट्रीय संगठन हो या अंतर्राष्ट्रीय संगठन हो, उनके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखिएगा।